Hello everyone, this is Siddharth Patel. Welcome to Magnet Brains. Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे क्लास केजी से लेके क्लास 12 तक पढ़ाया जाता है और यहां पे जितने भी वीडियोस हैं वो सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हैं। Magnet Brains पर ऐसा नहीं होता है कि आपको दो चैप्टर फ्री में देने के बाद हम आपसे कोई फी चार्ज करते हैं या हम आपसे कोई सब्सक्रिप्शन की मांग करते हैं। यहाँ जितने भी वीडियोस मिलेंगे वो सारे वीडियोस आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे। और ये है Magnet Brains की पूरी ह्यूमैनिटीज की टीम जो कि जोरों शोरों से मेहनत करती है आप लोगों के लिए वीडियोस बनाने, सो that आप इन वीडियोस को देख के एग्जाम्स में बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकें और अपने माँ बाप का नाम रोशन करें। आज के इस वीडियो में हमें किस बारे में बात करना है, आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे noise pollution के बारे में। बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है, बहुत ही ईजी सा टॉपिक है। आपको मतलब ऐसा लगेगा कि क्या सर ये तो हम सिक्स सेवेंथ एट्थ स्टैंडर्ड में पढ़ते हैं, बट अच्छी बात है ना, अगर आप हमने इसे पहले से पढ़ के रखा है तो आप लोगों के लिए अच्छी बात है कि आपका एक तो एक रिवीजन हो रहा है और आपको एग्जाम के लिए ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। आपका एक थोड़ा सा आप पढ़ेंगे उतने में आप आंसर्स लिख पाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं, noise pollution क्या होता है। देखो, अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि पूरे विश्व में एकदम शांति हो जाए, लोग बोलेंगे भी, गाड़ियां चलेंगी भी, भी सारा काम होगा, लेकिन एक समय ऐसा आता है कि जब हम आवाज, जो आवाज होती है वो अनबियरेबल होती है, हम उसे सुन ही नहीं सकते, मतलब हमारा सर दर्द करने लगता है कि कितना ज्यादा शोर है, तब हम बोलेंगे noise pollution. बिल्कुल आवाज होंगी, बिल्कुल गाड़ियां चलेंगी तो आवाज होना ही है, सारे काम होंगे तो आवाज होना ही है, प्लेन चलेगा तो आवाज होना ही है, सारी चीजें होना है। लेकिन जब तक ये सारी चीजें सहनीय हैं, जब तक हम इन सारी चीजों को सहन कर सकते हैं, तब तक के लिए वो सारी चीजें सही है। लेकिन एक पॉइंट ऐसा आता है जब वही कि हम हमारा सर पकड़ लेते हैं कि मेरा सर दर्द हो रहा है यार, ये क्या है, अब नहीं सुन सकते, उससे उस स्टेट को हम बोलेंगे कि ये noise pollution वाले स्टेट में हम पहुंच चुके हैं। क्लियर है? एकदम सिंपल से मैंने आपको समझा दिया कि noise pollution क्या होता है। Noise pollution refers to the state of unbearable and uncomfortable to human being, which is caused by noise from different sources. This matter has become a serious concern only in recent year due to a variety of technological innovation. Innovations, ठीक है, वही यहाँ पे ये मैटर सीरियस तब बना क्योंकि अलग-अलग टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन से क्या होता है, बहुत ज़्यादा आवाज़ भी आ रही है। और पहले हम इतना, पहले तो भी वर्ल्ड शांत था ना, लेकिन जैसे जैसे टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट आ गया, गाड़ी बना दी, प्लेन बना दिए, ऑल्दो ये सारी चीज़ें हमारे लिए ही बनी है, लेकिन हम कई बार क्या करते हैं, मतलब ये कहीं ना कहीं फिर हमें इम्पैक्ट भी करने लग जाती है। अब जैसे अगर आप कंस्ट्रक्शन कंपनी का ही काम देखें तो जब भी ये कंस्ट्रक्शन वगैरह हो रहा होता है तो कितनी ज़्यादा आवाज़ आती है, या ऐसे हम लोग लाउड स्पीकर लगा लगा के चिल्ला रहे होते हैं तो अल्टीमेटली हम किसी ना किसी को परेशान कर ही रहे होते हैं। तो ये जो टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन है इसी ने हमारी समस्याएं बढ़ा दी हैं। क्लियर? ये वाली चीज़ आपको यहाँ पे समझ में आ गई। The level of steady noise is measured by sound level expressed in terms of decibels, that is dB.
हम कितना साउंड है एक पर्टिकुलर एरिया में उसे हम डेसिबल्स में मेजर करते हैं। जैसे आप लोग सेंटीमीटर मीटर में हम लोग जब लाइन खींचते हैं तो सेंटीमीटर, मैथ, मैथ्स में आप लोग सेंटीमीटर यूज करते हो, दूध नापना होता है तो हम लीटर का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो वैसे अगर नॉइज हमें देखना है कि एक पर्टिकुलर एरिया में कितनी ज़्यादा नॉइज है तो उसका जो रहता है वो उसे हम डेसिबल कहते हैं, ठीक है, जिसे कि हम डीबी लिखते हैं। जैसे कि आप सेंटीमीटर को, मीटर को, लीटर को एल लिखते हो, वैसे ही डेसिबल को डीबी, ठीक है, समझ में आ गया। Of all these sources, the biggest nuisance is the noise produced by traffic because its intensity and nature depend upon factors such as type of aircraft, vehicle, train, condition of road as well as vehicle in case of automobiles. Industry cause noise pollution but with varying intensity depending upon the type of industry. सबसे ज़्यादा हमें कहाँ पे ट्रैफिक के कारण सबसे ज़्यादा नॉइज़ हमें देखने को मिलती है। और ट्रैफिक में भी ऐसा रहता है कि अब मेट्रो ट्रेन गुजर रही है, कि कौन सी ट्रेन है, उसकी कितनी आवाज़ है। फिर पीक आवर्स के दौरान जो हम देखते हैं कि पाँच बजे से लेकर सात बजे के दौरान हम देखते हैं, शाम के पाँच बजे से लेकर सात बजे के दौरान हमें बहुत ज़्यादा नॉइज़ दिखती है, मतलब बहुत ज़्यादा आवाज़ें रहती है। वही सुबह नौ बजे से लेके ग्यारह बजे तक ये पीक आवर होता है, लोग यहाँ पे ऑफिस जा रहे होते हैं, आ रहे होते हैं, ठीक है, ऑफिस जाने का टाइम, शाम को ऑफिस से आने का टाइम, तो इस समय पे ज़्यादा नॉइज होती है। फिर ट्रेन अलग अलग व्हीकल पे डिपेंड करता है कि वो व्हीकल में कैसी आवाज़ होती है। साथ ही साथ इंडस्ट्रीज में भी बहुत ज़्यादा नॉइज क्रिएट होती है। अब वो ये होता है कि अलग-अलग इंडस्ट्रीज में अलग-अलग तरीके का, मतलब it's very industry to industry. जरूरी नहीं कि हर इंडस्ट्री में बहुत आवाज़ ही हो रही है, हर इंडस्ट्री के कारण Noise Pollution हो रहा है, लेकिन जैसा मैंने बताया व्हीकल टू व्हीकल डिफर करता है, वैसे इंडस्ट्री टू इंडस्ट्री भी डिफर करती है ये सारी चीजें। Noise pollution is, is location specific and its intensity decline with increase in distance from the source of pollution, that is industrial area, artery of transport, airport, etc. जो noise pollution है उसको हम लोकेशन स्पेसिफिक बोलते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप लिखिएगा अपने पेपर में, noise pollution is location specific. हम उस जगह पे हैं, लाइक आप मान लो आप सिटी के एकदम मेन सेंटर पे खड़े हैं, सिटी के आप एकदम मेन मार्केट में हैं, तो वहां पे ज्यादा आवाज रहेंगी। लेकिन वहीं आप गांव में चले जाओ तो गांव में कितना शांत है। तो Noise Pollution जो है वो लोकेशन स्पेसिफिक होता है कि आप शोर वाली जगह में हो तो वहां पे Noise Pollution ज्यादा रहेगा, बाकी आप गांव वगैरह में चल जाओगे तो वहां इन्वायरमेंट एकदम कूल रहेगा, बहुत बढ़िया रहेगा। क्लियर है, ये चीज आपको समझ में आ गई है। Oceans ten time noisier than forty years ago. यहाँ पे क्या बताया गया है कि जो आज के तारीख में जो हम लोग ओशंस देख रहे हैं वो दस टाइम ज़्यादा नॉइजियर हैं। आज से चालीस साल पहले ओशन तो भी शांत थे, लेकिन आज के टाइम में वो टेन टाइम ज़्यादा हो गए हैं। क्यों ज़्यादा हो गए? क्योंकि हम लोग देखते हैं कि ओशंस में आजकल ट्रेड बहुत स्पीड से बढ़ रहा है, ग्लोबलाइजेशन का ज़माना है, ग्लोबलाइजेशन का दौर है, ट्रेड ज़्यादा हो रहे हैं, शिप्स वगैरह ये सारी चीज़ें ओशंस में बहुत ज़्यादा चल रही हैं। इनके कारण यहाँ पे जो रहने वाले ये जो हैं, मतलब जो भी हम लोग बोल रहे हैं कि ओशंस में ये लोग रह रहे हैं, फिश वगैरह ये हैं, इनको बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट भी पड़ रहा है।
ठीक है, तो इनको बहुत ज़्यादा इंपैक्ट भी पड़ा है। तो आज की तारीख में ओशंस में भी बहुत ज़्यादा हल्ला होने लग गया है क्योंकि ये शिप्स वगैरह बहुत स्पीड से गुड्स वगैरह ट्रांसफर कर रही होती है एक देश से दूसरे जगह, और अल्टीमेटली इसका इंपैक्ट इन ऑर्गेनिजम्स को पड़ता है। क्लियर है? I hope सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि Noise Pollution क्या है। वैसे तो मुझे उम्मीद है आपको पहले से ही पता होगा, लेकिन नहीं पता तो भी कोई बात नहीं, हमने बहुत सिंपल तरीके से यहाँ पे समझ लिया है और सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी। सो Magnet Brains के वीडियो आप लोग यूट्यूब से एक्सेस कर सकते हैं, बट बहुत बार ये होता है कि आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल पाते हैं, तो उसका सोल्यूशन भी Magnet Brains लेके आया है, वो है Magnet Brains की वेबसाइट। Magnet Brains की वेबसाइट पे पहुंचने के लिए सिंपली आप लोग गूगल पे जाइए, गूगल पे आप magnet brains dot com लिख के सर्च पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप magnet brains dot com लिख के सर्च पर क्लिक करेंगे, कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको नजर आएगा। नीचे दिया गया होगा एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज। यहाँ cbse state board Hindi medium, olympiad, NTSE, cbse English medium, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखेगी। जिस भी चीज़ की पढ़ाई करनी हो आप उसको क्लिक कर सकते हैं। सपोज मुझे cbse इंग्लिश मीडियम की पढ़ाई करनी है तो मैं cbse इंग्लिश मीडियम पर मैंने टच किया। जैसे ही मैं टच करूंगा यहाँ पे सारी क्लासेस आपको ओपन अप होती दिख जाएंगी। मुझे नाइन्थ का पढ़ना है तो मैं नाइन्थ में चले जाऊंगा, टेंथ का पढ़ना है तो टेंथ में चले जाऊंगा। लेकिन अभी मुझे ट्वेल्थ क्लास की पढ़ाई करनी है तो मैं गया, मैंने ट्वेल्थ पे टच किया। जैसे ही मैं ट्वेल्थ पे टच करूंगा, क्लास ट्वेल्थ के टच करने के बाद में क्लास ट्वेल्थ के जितने भी सब्जेक्ट के वीडियोस हैं वो सभी आपको स्क्रीन पर नजर आ जाएंगे। और अगर आप थोड़ा सा स्क्रॉल करके यहाँ पे नीचे जाते हैं तो यहाँ पे आपको क्लास ट्वेल्थ का Geography नजर आएगा। और मान लीजिए आप क्लास ट्वेल्थ Geography पर क्लिक करते हैं तो जैसे ही आप क्लास ट्वेल्थ Geography पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको क्लास ट्वेल्थ Geography के वीडियोस नजर आएंगे। यहाँ पे जो वीडियोस होंगे ये आपके ncert बुक के अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग होंगे और यहाँ के वीडियोस सारे चैप्टर वाइज फॉर्मेट में अरेंज होंगे। चैप्टर वाइज में भी टॉपिक वाइज आपको वीडियोस अरेंज मिलेंगे। So it is up to you, अगर आप यूट्यूब से कंफर्टेबल है तो यूट्यूब से पढ़िए, लेकिन अगर आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल पाते हैं तो आप Magnet Brains की वेबसाइट के माध्यम से आप अपनी पढ़ाई जारी रख सकते हैं, या आप Magnet Brains का ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं जो कि प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। तो आप प्ले स्टोर पे जाके Magnet Brains का ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं और वहां से भी आप इन वीडियोस को एक्सेस कर सकते हैं। साथ ही साथ आप लोगों के लिए एक और खुशखबरी है, वो है कि Magnet Brains ने एक अपना नया चैनल लॉन्च किया है जो कि Magnet Brains Hindi के नाम से है। इस चैनल पे सारा हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट के लिए कंटेंट अवेलेबल है, सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। हिंदी मीडियम वाला बच्चा चाहे स्टेट बोर्ड का हो या cbse का हो, यहाँ पे सभी चीज़ की पढ़ाई होती है। सो, अगर आपके कोई फ्रेंड, रिलेटिव, भाई बहन अगर कोई भी हिंदी मीडियम के हैं तो आप उन्हें Magnet Brains Hindi वाला चैनल ज़रूर रिकमेंड कीजिएगा। Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे क्लास केजी से लेके क्लास ट्वेल्थ तक पढ़ाया जाता है और यहाँ पे जितने भी वीडियोस हैं वो सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हैं। सो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इन वीडियोस को शेयर कीजिए, Magnet Brains के बारे में बताइए, अपने स्कूल, कॉलेजेस, ट्यूशन भाई बहनों को बताइए। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।